हेलो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो तक हम लोगों ने pblock एलिमेंट्स के ग्रुप 15 एलिमेंट्स के बारे में जितना अध्ययन कर चुके हैं और उनसे जो क्वेश्चन बनते हैं और जो एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं वे सब क्वेश्चन को हम लोग अभी डील करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है इस चैप्टर से। Though nitrogen exhibits plus five oxidation state, कि चूंकि नाइट्रोजन जो है सो प्लस पाँच ऑक्सीडेशन स्टेट रखता है, it does not form pentahalide, फिर भी यह जो है सो हेलोजन के साथ पेंटाहेलाइड का निर्माण नहीं करता है, यानी कि एन एक्स फाइव का निर्माण नहीं करता है। गिव रीजन, इसका कारण बताएँ। तो यह क्वेश्चन हम जब बता रहे थे प्रीवियस वीडियो में chemical प्रॉपर्टी, उस समय इस क्वेश्चन के बारे में हम जिक्र किए हुए थे कि नाइट्रोजन जो है सो जब भी हेलोजन के साथ reaction करता है तो एन एक्स फाइव यानी पाँच हेलोजन के साथ एक साथ एक ही बार अभिक्रिया करके कंपाउंड नहीं बनाता, यानी पेंटाहेलाइड का निर्माण नहीं करता। इसका कारण बताए हुए थे कि नाइट्रोजन का अगर कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो उसमें डी ऑर्बिटल जो है सो मौजूद नहीं है, और डी ऑर्बिटल के मौजूद नहीं होने के कारण पाँच हेलोजन एटम के साथ ओवरलैपिंग एक साथ नहीं हो पाता है, जिसके कारण से एक साथ पाँच बॉन्ड बनाना हेलोजन के साथ नाइट्रोजन के लिए पॉसिबल नहीं है। तो देखते हैं आंसर में क्या लिखेंगे कि nitrogen has S and P orbitals, कि नाइट्रोजन का कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो उसके पास एस और पी ऑर्बिटल्स है, it does not have d orbitals, लेकिन इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं है टू एक्सपेंड इट्स कोवैलेंस, कि अपने कोवैलेंसी को बढ़ा सके, किससे ज़्यादा, बियॉन्ड फोर, कि इसका जो कोवैलेंसी है चार से ज़्यादा बढ़ा सके। कब बढ़ता, जब डी ऑर्बिटल होता, लेकिन डी ऑर्बिटल तो है नहीं। कहने का मतलब कि नाइट्रोजन के पास अगर डी ऑर्बिटल होता तो इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार है वह चार से बढ़ाकर पाँच छः सात भी कर सकता है, लेकिन डी ऑर्बिटल है ही नहीं, सिर्फ इसके पास एस और पी ऑर्बिटल है। इसके कारण दैट इज वाई, इसी की वजह से it does not form pentahalide, इसी वजह से नाइट्रोजन जो है सो हेलोजन के साथ पेंटाहेलाइड का निर्माण नहीं करता है। अगला क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जा चुका है, यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कि पी एच थ्री जिसको फॉस्फीन बोलते हैं, पी एच थ्री फॉस्फोरस का trihydride, P H three has lower boiling point than N H three Y, कि फॉस्फीन का पी एच थ्री का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है एन एच थ्री से, क्यों?
क्यों होता है? तो देखते हैं क्या कारण है। Unlike N H three, N H three के जैसा पी एच थ्री का मॉलिक्यूल जो है are not associated through hydrogen bond in liquid state. कि पी एच थ्री को जब वाटर में घोला जाता है या तो लिक्विड स्टेट में होता है तो वह जो है सो लिक्विड स्टेट में हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण नहीं करता है, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड निर्माण करने के लिए दो कंडीशन, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव। अब हाइड्रोजन तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, लेकिन फास्फोरस उतना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है कि हाइड्रोजन बॉन्ड बना सके एन एच थ्री के जैसा, क्योंकि नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है और हाइड्रोजन इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो इजीली से हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है। तो एन एच थ्री के जैसा P H three molecule water में या तो लिक्विड स्टेट में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाता है, और इसी की वजह से the boiling point of P H three is lower than N H three, कि पी एच थ्री का बॉइलिंग पॉइंट एन एच थ्री से कम होता है। उसके बाद है तीसरा क्वेश्चन कि why are pentahalides of phosphorus, arsenic, antimony and bismuth are more covalent than their trihalide. कि फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ का जो पेंटाहलाइड है वह ज़्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर रखता है as compare to phosphorus, arsenic, antimony and bismuth का ट्राइहलाइड। तो यह क्यों है कि ट्राइहलाइड के पास कम कोवेलेंट कैरेक्टर है जबकि पेंटाहलाइड के पास ज़्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर है, क्या रीजन है? तो देखते हैं क्या रीजन है कि इन पेंटाहलाइड की जो पेंटाहलाइड्स हैं ग्रुप 15 एलिमेंट्स के, कि the oxidation state is plus five, कि पेंटाहलाइड में अगर ऑक्सीडेशन स्टेट देखोगे तो प्लस पाँच होता है सभी ग्रुप 15 एलिमेंट्स का, एक्सेप्ट नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को छोड़कर, and plus three oxidation state in trihalide, जबकि ट्राइहलाइड में oxidation state phosphorus and arsenic, antimony और बिस्मथ का प्लस थ्री होता है। तो सिंस द मेटल आयन, जो मेटल आयन है यहाँ पर फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और bismuth, metal ion with a high charge, with a high charge has more polarizing power. कहने का मतलब, कहने का मतलब है फैजान एक साइंटिस्ट था, फैजान ने क्या बोला था कि अगर किसी मेटल के पास ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है, अगर किसी मेटल के पास ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है तो बगल में जो नेगेटिव चार्ज है उसको अपनी तरफ जल्दी से अट्रैक्ट करेगा, इसी को बोलते हैं पोलराइजिंग पावर। तो यहाँ पर बोला गया है कि चूँकि पेंटाहलाइड के पास प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट होता है ग्रुप 15 एलिमेंट्स का, और ट्राइहलाइड के पास प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट, तो फजान्स रूल के अनुसार कहा गया था जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होता है किसी मेटल में उतना वह नेगेटिव चार्ज को क्या कर सकता है, पोलराइज कर सकता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, और उतना ही ज़्यादा उसके पास जो है सो कोवेलेंट कैरेक्टर होता है। तो चूँकि पेंटाहेलाइड के में प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है, यानी ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज तो नेगेटिव को ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा और ज़्यादा कोवेलेंट होगा अकॉर्डिंग टू फेजान्स रूल। वही लिखा गया है कि high charge has more polarising power, की प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट वाला में ज़्यादा चार्ज है इसलिए पोलराइजिंग पावर ज़्यादा है, इसलिए पेंटाहेलाइड के पास ज़्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर है किसके तुलना में, तो ट्राईहेलाइड्स के तुलना में, क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन स्टेट मात्र प्लस थ्री है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वाई इज बिस्मथ का trihydride B I H three the strongest reducing agent among all the hydrides of group fifteen elements. कि पूछ रहा है कि जितना भी नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ जो पांचों हाइड्राइड है, पांचों हाइड्राइड में से बिस्मथ का जो हाइड्राइड है वह रिड्यूसिंग एजेंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है बाकी सारे हाइड्राइड के तुलना में, ऐसा क्यों? तो देखते हैं क्या कारण है कि as we move down a group, तो जब हम लोग नाइट्रोजन से बिस्मथ की ओर डाउन द ग्रुप आते हैं तो हम लोग जानते हैं कि एटॉमिक साइज इंक्रीज होता है, और एटॉमिक साइज इंक्रीज होने से जो है सो इजीली से अपना बॉन्ड तोड़ सकता है और हाइड्रोजन को दे सकता है, यानी कि the stability of hydrides of group fifteen element decreases, कि वह जो है सो स्टेबिलिटी डिक्रीज होते जाता है। स्टेबिलिटी डिक्रीज होना यानी कि आसानी से टूटना और टूट के हाइड्रोजन को देना। तो जैसे नाइट्रोजन से बिस्मथ कराएँगे एटॉमिक साइज बढ़ेगा, एटॉमिक साइज बढ़ेगा तो इजीली से टूटेगा, और इजीली से टूटेगा तो हाइड्राइड जो है सो हाइड्रोजन जल्दी देगा। और सिंस चूंकि the stability of hydride decrease है, चूंकि हाइड्राइड का स्टेबिलिटी डिक्रीज होता है यानी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एटम देने की क्षमता बढ़ता है, on moving from N H three to B H three, कि एन एच थ्री से बी एच थ्री के जाने पर तो द रिड्यूसिंग कैरेक्टर, तो वह रिड्यूसिंग कैरेक्टर तो इंक्रीज होता है। रिड्यूसिंग कैरेक्टर का मतलब बताए थे प्रीवियस वीडियो में कि एच हाइड्रोजन एटम देने की क्षमता, तो हाइड्रोजन एटम कौन जल्दी देगा, जिसका साइज सबसे ज़्यादा बड़ा होगा। तो साइज किसका बड़ा होता है, बी आई एच थ्री का, तो बी आई एच थ्री जल्दी तोड़ेगा अपना बॉन्ड क्योंकि साइज बड़ा होता है, और हाइड्रोजन जल्दी देगा तो रिड्यूसिंग पावर ज़्यादा होगा, रिड्यूसिंग पावर ज़्यादा होगा तो वह ज़्यादा स्ट्रॉन्गर रिड्यूसिंग एजेंट होगा। यही था इसका रीज़न कि क्यों B I H three stronger reducing agent है बाकी सारे हाइड्राइड्स की तुलना में, क्योंकि बी आई एच थ्री का साइज बड़ा है और साइज बड़ा होने से जल्दी अपना बॉन्ड तोड़ेगा और जल्दी बॉन्ड तोड़ के हाइड्रोजन एटम को लिबरेट करेगा, और हाइड्रोजन एटम जल्दी देना यानी रिड्यूसिंग पावर का इंक्रीज होना, रिड्यूसिंग पावर इंक्रीज होगा तो रिड्यूसिंग एजेंट भी वह मजबूत होगा। यह था आपका कारण। यह था कुछ क्वेश्चंस जो कि जितना अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है ग्रुप 15 एलिमेंट्स के बारे में, उससे जो क्वेश्चन बनते थे और जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, बता चुके हैं, तो जितना भी बता चुके हैं अभी तक उसको ध्यान से पढ़ते जाएं और एक बार में अगर वीडियो ना समझ में आए तो दो बार देखें, तीन बार देखें और उसको कॉपी में नोट करते जाएं, ताकि जब अगला वीडियो देखें तो आसानी से समझ में आए।